हेलो दोस्तों, Drishti IAS के न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। दरअसल बीते दिनों उत्तर कोरिया ने एक strategic कही जाने वाली cruise missile का परीक्षण किया है, जिस वजह से मिसाइल से संबंधित पूरी रिजीम एक बार फिर से चर्चा में आ गई है। तो आज के इस डिस्कशन में हम बात करेंगे नॉर्थ कोरिया ने तैयार की रणनीतिक cruise missile. तो नॉर्थ कोरिया ने जिस तरह की मिसाइल का परीक्षण किया है, कितनी दूर जाती है, ये पूरा मामला किन किन संदर्भों से जुड़ता है, इस पर हम डिस्कस करेंगे। लेकिन डिस्कस करने से पहले आपको एक जानकारी दे दें, पीटी 2021 का जो रिवीजन प्रोग्राम है वह अब सुबह आठ बजे आएगा, जिसे आप आराम से देखिएगा, अपनी परीक्षा की तैयारी उसके आधार पर कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए डिस्कशन पर आगे बढ़ते हैं। आज के टॉपिक में हम बात करेंगे अभी न्यूज़ पर और इस हालिया परीक्षण पर जो उत्तर कोरिया ने किए हैं। cruise missile का चूंकि परीक्षण है, ऐसे में क्रूज मिसाइल्स के बारे में कुछ जानकारी होना जरूरी है। संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध वैसे उत्तर कोरिया पर लगे हुए थे, ऐसे में एक सवाल बनता है कि क्या इन प्रतिबंधों के बावजूद उत्तर कोरिया ने ऐसे परीक्षण किए, तो इसके बारे में भी अभी हम जानेंगे। इससे जुड़े चैलेंजेस क्या हैं, क्या निष्कर्ष हो सकता है, और एक सवाल जो मेंस के स्तर पर आप डील करेंगे। चूंकि यह विषय अंतर्राष्ट्रीय संबंध खंड से जुड़ता है, इसलिए इसे आप जीएस पेपर टू के अंतर्गत कवर कर सकते हैं। तो बात करते हैं न्यूज़ की। The importance of North Korea's first strategic cruise missile test. तो नॉर्थ कोरिया यानी उत्तर कोरिया ने जो पहला strategic कहा जाने वाला टेस्ट किया है, उसको लेकर के पूरी खबर में बताया गया है। तो टेस्ट क्या है देखते हैं। ये जो मिसाइल का उन्होंने टेस्ट किया है, यह एक लॉन्ग रेंज cruise missile है, जिसकी मारक क्षमता यानी मार करने की क्षमता लगभग एक हज़ार से पंद्रह सौ किलोमीटर के आसपास बताई गई है, और इसे एक स्ट्रेटेजिकली वेपन कहा गया है। दरअसल ऐसा नहीं है कि इसके पहले नॉर्थ कोरिया के पास क्रूज मिसाइल्स नहीं थे, उनके पास कई तरह के क्रूज क्रूज मिसाइल्स थे, लेकिन वे छोटी दूरी तक मार करते थे। ऐसे में जब नॉर्थ कोरिया ने एक लंबी दूरी को तय किया है, एक हज़ार से पंद्रह सौ किलोमीटर की रेंज उनकी यह मिसाइल मार कर सकती है, ऐसा उन्होंने डेमोन्स्ट्रेट भी किया है, परीक्षण किया है। इस आधार पर इसे strategic कहा गया है। तो दरअसल strategic या सामरिक हथियार का मतलब क्या होता है, एक बार इसको समझ लेते हैं। देखिए, एक देश जो अपनी भू सीमा के अंतर्गत यदि कोई मिसाइल तकनीक का उपयोग करता है, मान लीजिए उसके पास कोई हथियार है।
उसकी रेंज केवल इतनी है कि वह किसी देश के द्वारा आने वाले या मार्ग करने वाले टैंकों को गिरा सके, तो एक तरह से वो इसका हथियार हुआ। लेकिन उसकी स्ट्रेटेजिकली क्षमता तब मानी जाएगी जब वह किसी दूसरे देश को निशाना बना सके। तो दूसरे देश तक मिसाइल मारने के लिए एक लंबी दूरी की मिसाइल होना जरूरी है। इस आधार पर भी इसको एक स्ट्रेटेजिकली वेपन कहा गया है। इसके अलावा यह जो मिसाइल है यह परमाणु हथियार भी अपने साथ ले जा सकती है, ऐसा कई विशेषज्ञों का कहना है। इस आधार पर भी यह एक सामरिक बढ़त उत्तर कोरिया को दिलाती है। तो दावा की गई यह पहली परमाणु सक्षम cruise missile है, यानी उत्तर कोरिया की जो सरकारी एजेंसियां हैं उन्होंने इसका इस तरह का दावा किया है कि यह परमाणु हथियार भी ले जा सकती है। उत्तर कोरिया इस मिसाइल के अलावा भी यहाँ पर नहीं रुकने वाला। उसके इस तरह के प्रोग्राम जब से उत्तर कोरिया का संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ जो परमाणु डील चल रही थी 2019 में तत्कालीन राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के साथ, उसमें कुछ बातचीत ना बन पाने के बाद से उत्तर कोरिया ने अपने प्रयासों को धीमा नहीं किया है और यह जो मिसाइल का हालिया परीक्षण है यह उसका एक उत्तर भी देता है। तो उत्तर कोरिया यहाँ नहीं रुकेगा। उनका कहना है कि उनके अन्य उद्देश्य भी हैं, जैसे लंबी दूरी की ICBM यानी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बनाना, परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बियों का निर्माण, इसके अलावा जासूसी उपग्रह यानी स्पाई सैटेलाइट्स का निर्माण करना, इसके अलावा सामरिक परमाणु हथियारों का निर्माण करना वे जारी रखेंगे, ऐसा संकेत मिलते हैं। उत्तर कोरिया की हम बात कर रहे हैं, उत्तर कोरिया है कहाँ पर, एक बार इसको नक्शे में देखते हैं, इसका कुछ इतिहास जानते हैं। तो ये कोरियाई प्रायद्वीप है जहाँ पर ये हिस्सा उत्तर कोरिया है और यह दक्षिण कोरिया से अलग होता है, यानी कोरियाई प्रायद्वीप को दो भागों में बांट दिया गया, उत्तर का और दक्षिण का। तो जो उत्तरी भाग है उसको उत्तर कोरिया कहते हैं, इसको ही Democratic People's Republic of Korea भी कहते हैं। वहीं जो साउथ कोरिया है इसको रिपब्लिक ऑफ कोरिया कहते हैं। तो अगर किसी अन्य परीक्षा में ऐसा कोई प्रश्न पूछ ले तो इसका जवाब आपको पता होना चाहिए कि Democratic People's Republic of Korea North Korea को ही कहते हैं। इसके जो नज़दीकी देश हैं उसमें चीन है, सीमाई देशों में रूस है, यहाँ पर एक छोटा हिस्सा रूस का लगता है, और दक्षिण में इसके दक्षिण कोरिया है। ठीक, ये जो कोरियाई क्षेत्र है इसका जो बंटवारा हुआ था यानी विभाजन उत्तर और दक्षिण दो क्षेत्रों में हुआ था, यह 1945 में हुआ था। और यहाँ पर आप एक डीमिलिटराइज्ड जोन रेड कलर में देख रहे हैं, इसे उन्नीस सौ तिरपन में बनाया गया था। तो दरअसल शीत युद्ध के बाद से ही उत्तर कोरिया के उत्तरी क्षेत्र पर सोवियत यूनियन का प्रभाव देखने को मिला और दक्षिणी भाग पर संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रभाव देखने को मिला। ऐसे ही यही कुछ कारण रहे कि दोनों देशों के बीच में टकराव की स्थितियां बनती रहीं। जो दक्षिण कोरिया है उसको संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान और अन्य उसके जो सहयोगी देश हैं उनका सहयोग मिलता है। उत्तर कोरिया को यहाँ पर रशिया और चीन जैसे देशों का सहयोग मिलता है।
अब जो इसने हाल ही में मिसाइल टेस्ट की है, उसकी एक रेंज अगर हम मैप में देखें तो ये इसकी अवस्थिति है और ये एक रेंज 500 किलोमीटर की है जो स्कड रेंज, scud missile की रेंज कही जाती है। और ये जो रेड कलर से आप सर्कल देख रहे हैं, ये लगभग 1500 किलोमीटर की हालिया cruise missile की रेंज इसमें दिखाई गई है। इसके आगे का एरिया फिर यहाँ पर मुसुदान एक बैलिस्टिक मिसाइल है, इसकी रेंज दिखाई गई है। तो cruise missile जिसकी यहाँ पर परीक्षण संबंधी हम बात कर रहे हैं, वह क्या होती है? यहाँ पर एक cruise missile का जिक्र है जो भारत की cruise missile है ब्रह्मोस, जिसे भारत और रशिया के सहयोग से विकसित किया जा रहा है। यह एक सुपरसोनिक cruise missile है, जैसा आप सब जानते ही होंगे। तो cruise missile क्या कर सकती है? cruise missile परमाणु या पारंपरिक हथियारों को ले जाने में सक्षम होती है अपने साथ। दूसरा, इस मिसाइल की खासियत यह है कि यह एक गाइडेड मिसाइल होती है, यानी एक बार लक्ष्य तय कर दिए जाने के बाद यदि लक्ष्य अपनी दिशा और अपनी स्थिति को बदलता है तो यह जो मिसाइल है अपने हिसाब से उस ट्रेजेक्टरी को पकड़ लेगी। अगला, अधिकांश जो मिसाइलें हैं क्रूज मिसाइल्स, ये छोटे और सॉलिड प्रोपेलेंट रॉकेट बूस्टर्स का उपयोग करते हैं, यानी ठोस प्रणोदक का इस्तेमाल करते हैं, ये जो इनको एक अच्छी ऊंचाई और अच्छी गति देता है। इसकी एक खास बात और भी है जो इसको बैलिस्टिक मिसाइल से अलग बनाती है, वो ये है कि ये मिसाइल्स पृथ्वी के वायुमंडल के अंतर्गत ही लगभग अपने पूरे रास्ते को तय करते हुए जो इसका टारगेट है उसको हिट करती है। तो ये इसकी एक खास बात है। और छोटी मिसाइल्स जो सामान्य नॉन क्रूज मिसाइल्स हैं उसके मुकाबले इनकी जो दूरी है उनसे काफ़ी ज़्यादा होती है, ये इसकी एक खास बात है। तो जो उत्तर कोरिया है उसके पास कुछ अन्य मिसाइलें भी मौजूद हैं, यहाँ पर उनका जिक्र किया गया है। जैसे पहली है हुआसोंग फाइव जो उन्नीस सौ छियासी के आसपास इसने विकसित की थी, एक सौ छियासी मील की इसकी दूरी है। अगली है नोडोंग वन, उन्नीस सौ चौरानवे में विकसित की गई थी और लगभग 930 मील तक जाती है। अगली है ताइपोडोंग वन और ताइपोडोंग टू। तो ये इसकी आधुनिक मिसाइलें हैं, जिसमें से कि ताइपोडोंग टू को इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल भी कहा जाता है और इसकी रेंज 6200 प्लस मील्स तक जाती है, यानी एक बहुत ही लंबी दूरी है। और ख़ास तौर से एक बात ये भी है कि ये जो दूरी है अभी इस पर प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है, यानी अभी इसको उस तरह से टेस्ट नहीं किया गया है, केवल एक अनुमान लगाया गया है कि यह मिसाइल की दूरी इतनी हो सकती है। यहाँ पर आप उत्तर कोरिया की जो मिसाइल्स की रेंज है उनको एक अलग तरह से देख सकते हैं। ये इसकी बैलिस्टिक मिसाइल्स की रेंज है जिसमें एक बड़ा एरिया ये कवर कर सकते हैं और लगभग संयुक्त राज्य अमेरिका तक के कई हिस्सों पर हिट कर सकते हैं। विश्व में और कौन-कौन से देश हैं जो विश्व के किसी भी हिस्से या अन्य हिस्सों तक मार कर सकते हैं? हम कुछ प्रमुख देशों की सूची को देखते हैं। तो विश्व के पांच देश प्रमुख रूप से विश्व में किसी भी हिस्से पर मार करने में सक्षम हैं मिसाइल्स के अंतर्गत। इसमें है रशिया, यूनाइटेड स्टेट्स, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन।
ये पांचों देश विश्व के किसी भी हिस्से तक अपनी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल के जरिए हमला कर सकते हैं और टारगेट को हिट कर सकते हैं। वहीं कुछ अन्य प्रमुख देशों को देखें तो इसमें इसराइल, उसकी रेंज आप यहाँ पर येलो कलर से देख सकते हैं, जिसमें काफ़ी बड़ा क्षेत्र आता है। फिर है भारत, जिसके पास भी बड़ा क्षेत्र कवर करता है। हालांकि जो पाकिस्तान है उसका जो एरिया है उसमें भारत पूरी तरह से कवर होता है, ऐसा पाकिस्तान का मानना है। और पाकिस्तान का प्रमुख उद्देश्य भी भारत को ही कवर करना रहता है। तो ये इसका मुकाबला करने के लिए अपनी परमाणु हथियार या अन्य बैलिस्टिक मिसाइल्स को या क्रूज मिसाइल्स को तैयार कर रहे हैं। लेकिन भारत का एरिया उससे बड़ा है, आप देख सकते हैं। ईरान ने भी जो मिसाइल क्षमता है उसमें ठीक-ठाक बढ़त हासिल कर ली है। यहाँ सऊदी अरेबिया का आप रेंज देख सकते हैं। यहाँ पर दक्षिण कोरिया, जिसकी रेंज में उत्तर कोरिया आता है पूरी तरह से, उन्होंने अपने डिफेंस के लिए एक तरह से सिस्टम को डेवलप किया है। और यहाँ पर ताइवान, जो चीन से संघर्ष में बना रहता है, अक्सर समाचारों में दिखता रहता है, तो इनके पास भी कुछ मिसाइल्स मतलब मौजूद हैं जो चीन के कोस्ट तक जा सकती हैं। अब हम बात करें संयुक्त राष्ट्रों के प्रतिबंध के बारे में कि जब प्रतिबंध लगे हुए थे तो इस वक्त जो cruise missile test की है उसकी क्या स्थिति है। तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने उत्तर कोरिया के ऊपर कुछ प्रतिबंध लगाए हुए हैं, जिसमें उत्तर कोरिया के स्ट्रेटेजिकली वेपन्स का डेवलपमेंट, उत्तर कोरिया का इकोनॉमिकल डेवलपमेंट, इन सभी चीज़ों को बाधित करने का प्रयास। अगला, उत्तर कोरिया के बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम को बाधित करने का प्रयास, जिसमें परमाणु तकनीक खासतौर से शामिल है। इसी तरह उनके जो डब्ल्यू एम डी यानी वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन यानी बहुत बड़े विनाश के हथियार शामिल हैं, उनको भी प्रतिबंधित करने का यहाँ पर किया गया है एक उपाय। लेकिन अभी इन्होंने जो क्रूज मिसाइल्स के परीक्षण किए हैं, कुछ विशेषज्ञों का कहना है कि ये परीक्षण इस प्रतिबंधों के तहत नहीं आते। हालांकि यहाँ पर एक बात ये भी उठती है कि उत्तर कोरिया ने खुद कहा है कि यह मिसाइल परमाणु हथियार को ले जाने में सक्षम है। ऐसे में संयुक्त राज्य अमेरिका इस मुद्दे को यूनाइटेड नेशंस में वापस से सिक्योरिटी काउंसिल में उठा सकता है, ऐसी बातचीत अभी चल रही है। ठीक, अब चुनौतियों की बात करें, चुनौतियां क्या-क्या हैं इस पूरी व्यवस्था के तहत। सबसे बड़ी दिक्कत है मिसाइलों की बढ़ती होड़, पूरे विश्व के सामने एक बड़ी चुनौती बनी हुई है। हम देख रहे हैं कि उत्तर कोरिया का जो मिसाइल सिस्टम है वह लगातार अपडेट होता चला जा रहा है। ईरान की बात करें, मिस्र की बात करें या सऊदी अरब जैसे देशों की बात करें तो इनकी भी मिसाइल तकनीक दिन ब दिन उन्नत होती जा रही है। और भारत भी हालांकि इस दिशा में प्रयास कर रहा है और भारत भी मिसाइल्स को डेवलप करने में लगा हुआ है। इसका एक बहुत बड़ा उदाहरण संयुक्त राज्य अमेरिका है, जिसने अपनी मिसाइल तकनीक पर बीते दिनों बहुत ज़्यादा काम किया है और अपनी मिसाइल्स को बहुत ही ज़्यादा डेवलप किया है।
क्षेत्रीय तनाव में युद्ध की संभावना बन सकती है, एक पॉइंट यहाँ पर निकल करके आता है। मान लीजिए नॉर्थ कोरिया है और उसके आसपास जापान, दक्षिण कोरिया, चीन के हिस्से कुछ मौजूद हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पर मौजूद हैं। ऐसे में अगर कभी भी उनके बीच में टेंशन होती है तो मिसाइल्स छोड़ी जा सकती हैं और एक देश के मिसाइल दागने के बाद दूसरा देश भी उस, उसी तरह का उस पर हमला करेगा। ऐसे में दोनों देशों के बीच में मिसाइल युद्ध बढ़ सकता है। तो ऐसे जो बातें हैं वे कही जा रही हैं। इससे उत्तर कोरिया ने जो इस वक्त किया है उससे सबसे ज़्यादा टेंशन यूएस, दक्षिण कोरिया और जापान को है। हालाँकि चीन को भी दिक्कत हो सकती है, लेकिन चीन चूंकि उत्तर कोरिया का सहयोगी माना जाता है, ऐसे में चीन और रूस को बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रही। आतंकी समूहों के हाथ में मिसाइल तकनीक पहुंचने का एक बहुत बड़ा खतरा बना हुआ है। हमने एक समय देखा कि सऊदी अरब के ऊपर यमन के जो हाउथी विद्रोही हैं उन्होंने एक तरह से एक cruise missile छोड़ी थी जो सऊदी अरब की राजधानी तक पहुंच गई थी। ऐसे में ये सवाल उसके बाद से बनने लगा कि यदि यह मिसाइल तकनीक गलत हाथों में पड़ती है तो जो विद्रोही समूह हैं वे उसका उपयोग कर सकते हैं, मिलिशिया समूह है, आतंकवादी समूह है, तो इस तरह से एक बहुत बड़े स्तर पर जान माल को खतरा हो सकता है। एक अन्य उदाहरण से हम इस पूरी प्रक्रिया को समझते हैं। 1980 के दशक की बात है जब मिस्र ने स्कड नामक एक मिसाइल थी जो कि तत्कालीन सोवियत यूनियन ने इसका विकास किया था शीत युद्ध के दौर में, और एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेटेजिकली वेपन था जो एक बड़े स्तर पर बहुत सारे हथियारों को ले जाने में सक्षम था छोटी रेंज में। ठीक, तो इस तकनीक को मिस्र ने दिया उत्तर कोरिया को। उत्तर कोरिया ने क्या किया, स्कड तकनीक की जो मिसाइल थी उसके आधार पर अन्य तरह की बहुत सारी मिसाइल्स का विकास किया। अभी हमने पीछे एक मिसाइल की जो उत्तर कोरिया का जो मिसाइल सिस्टम था, यहाँ पर हुआसोंग 5, अभी हमने हुआसोंग 5 की बात की थी, तो ये सभी स्कड मिसाइल के ही अन्य वर्जन थे जिनको विकसित किया था। फिर उत्तर कोरिया से यहाँ पे जो हथियार थे वे ईरान को और साथ ही पाकिस्तान जैसे देशों को दिए गए मिसाइल तकनीक। तो धीरे धीरे करते हुए ये मिसाइल तकनीक ईरान से आगे हाउथी विद्रोहियों को जो यमन के हैं या कुछ अन्य देशों को इस तरह की तकनीक दी जाती रही, तो एक पूरी चेन बनती चली गई। और आज के समय हम देख रहे हैं कई सारे मिलिशिया समूह भी इस तरह की तकनीक का इस्तेमाल कर रहे हैं, मिसाइलों का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आने वाले समय में ये चुनौती एक बहुत बड़ी है कि इस तरह से यदि और समूहों को ऐसे हथियार मिलते गए या फिर और अन्य तरह के उन्नत हथियार मिलते गए तो उसमें जैविक, रासायनिक या किसी भी तरह के अन्य वॉरहेड्स को लगा करके किसी दूसरे देश पर हमला किया जा सकता है।
इसके अलावा मिसाइल की जो तकनीक है, यानी मिसाइल्स का जो बढ़ता उपयोग है, उसको तो रोकना अपने आप में मुश्किल है ही। एक अन्य समस्या मिसाइल के पार्ट्स को लेकर के है, जैसे गाइडेड सिस्टम हो गया, इंजन हो गया मिसाइल का, या मानव विशेषज्ञता हो गया, इनकी जो बिक्री है। तो इस पूरे सिस्टम को बेचने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है? एक छोटी सी पेन ड्राइव ही काफ़ी है कि एक बहुत ही खास जानकारी को एक छोटी सी पेन ड्राइव के माध्यम से किसी दूसरे समूह, देश या व्यक्ति तक पहुंचा दिया गया, उसने उस तकनीक का इस्तेमाल किया। कुछ अन्य उदाहरणों में ऐसा देखा भी गया था कि ईरान, पाकिस्तान और उत्तर कोरिया की जो मिसाइल्स की डिज़ाइन थी वो लगभग एक सी थी, तो ऐसा भी माना गया कि जो मिसाइल की तकनीक है या इंजीनियरिंग है वो एक ही देश से बाकी देशों को दी गई है। तो ऐसे बहुत सारे बातें इस पूरे सिस्टम से जुड़ी हुई हैं जो चुनौतियां पेश करती हैं। अभी के लिए समाधान क्या हो सकता है या निष्कर्ष के तौर पर अगर हम समझें तो नॉर्थ कोरिया जैसे देश का मुद्दा इस वक्त चर्चा में बना हुआ है। तो नॉर्थ कोरिया को यूएसए और अन्य जो इसके हितधारक हैं उनको एक टेबल पर लाना चाहिए, उससे कूटनीतिक स्तर पर बात, बातचीत करनी चाहिए। हालांकि नॉर्थ कोरिया के द्वारा दिए गए प्रस्ताव को पिछली बैठक में जो डील चल रही थी परमाणु डील, उसमें यूएस ने रिजेक्ट कर दिया था, जिसमें उन्होंने अपने इस परमाणु कार्यक्रम पर आंशिक रूप से कुछ रोक लगाने की बात कही थी नॉर्थ कोरिया ने, और ये भी कहा था कि रोक लगाएंगे लेकिन आप हमारे ऊपर से जितने आर्थिक प्रतिबंध हैं उनको पूरी तरह से हटा दीजिए। लेकिन ये मामला फिर आगे बन नहीं पाया। हालांकि बिडेन प्रशासन से उनकी बातचीत चल रही है, लेकिन अब दोनों के बीच में सहमति बनती है या नहीं यह देखने वाली बात होगी, लेकिन बातचीत के जरिए मुद्दे को सुलझाने का प्रयास किया जाना चाहिए। अगला यूएनएससी में अभी हमने बात की कि इस मुद्दे को लेकर के जाया जा सकता है, खासतौर से cruise missile के परमाणु वाले, परमाणु क्षमता को ले जाने वाले एस्पेक्ट को लेकर के। अगला एमटीसीआर बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम, जो इस तरह के गाइडेड मिसाइल्स या अन्य तरह की मिसाइल तकनीक को किसी अन्य समूहों को हस्तांतरित करने पर रोक लगाता है। इसके जो सदस्य देश हैं वे 35 सदस्य हैं, जिसमें भारत भी इसका सदस्य है। भारत 2016 में भारत ने इसे ज्वाइन किया था और एमटीसीआर 1987 से इसकी स्थापना हुई थी। इसमें कुछ प्रमुख बातें कही गई हैं, जैसे जो रोक की बात है इसमें कहा गया है, स्टार्टिंग में ही कहा गया था ऐसा कि 500 किलोग्राम पेलोड को 300 किलोमीटर तक, इसे यहाँ लिख देते हैं, ये इन्होंने एक सीमा लगाई थी किसी भी मिसाइल तकनीक के विकास को लेकर के। तो एमटीसीआर के तहत भी यदि उत्तर कोरिया को ना सही तो अन्य देश जो प्रमुख रूप से मिसाइल जैसी तकनीक को लेकर के चलते हैं या उनके पास ऐसी क्षमता है, वे यहाँ पर कुछ ऐसी रोक लगा सकते हैं या इस जो संधि है उसके तहत और भी कड़े प्रतिबंधों को लगा सकते हैं और पूरे मामले को एक सकारात्मक दिशा दे सकते हैं। तो ये है इस टॉपिक को लेकर के डिस्कशन आज का। तो आज का सवाल जो बन सकता है उसे देखते हैं।
विश्व में मिसाइल तकनीक को लेकर बढ़ती होड़ किस तरह की चुनौतियां पैदा करती है, उत्तर कोरिया के संदर्भ में विश्लेषण कीजिए। तो जो विश्व में मिसाइल्स की बढ़ती होड़ हमें दिखाई दे रही है, आप चुनौतियों को गिनवा सकते हैं, जो हमने चुनौतियों में शामिल किया है उनको बताइए। और आगे कहता है कि उत्तर कोरिया के संदर्भ में, तो उत्तर कोरिया का जो परमाणु प्रोग्राम है उसकी आप चर्चा कर सकते हैं और हालिया जो मिसाइल्स का डेवलपमेंट है उसके बारे में बता सकते हैं। खास तौर से एक ऐसे दौर में जब आतंकवाद अफगानिस्तान या अन्य पाकिस्तान के कई क्षेत्रों में, अफगानिस्तान के कई हिस्सों में देखने को मिलता है, ऐसे में अगर तकनीक गलत हाथों में पड़ गई तो एक बहुत ही बड़ी चुनौती सामने आ सकती है। इस आधार पर आप इस उत्तर को फ्रेम कीजिएगा। तो आज के इस डिस्कशन में इतना ही, आपसे मिलेंगे अगले प्रोग्राम में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, सेफ रहिए। शुक्रिया।